ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ Connect FM Canada ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹਾਂ Jantar Mantar, ਜਿੱਥੇ 11 ਦਿਨ ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਧ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਜਦੋਂ ਤੋਂ ਖਿਲਾੜੀ ਰੈਸਲਰਸ ਧਰਨਾ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਨਸਾਫ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਹਾਲਾਂਕਿ Supreme Court ਦੇ ਆਰਡਰਸ ਤੇ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ Brij Bhushan Sharan Singh ਤੇ, ਐਮਪੀ ਨੇ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦੇ, ਪਰ ਹਜੇ ਤੱਕ ਨਾ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੰਟਰੋਗੇਸ਼ਨ ਹੋਣ ਦਾ ਤਾਂ ਸਵਾਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਪਰ ਖਿਲਾੜੀਆਂ ਦਾ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਰੀ ਆ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ Sakshi Malik, ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਤਾਰੁਫ਼ ਦੀ ਲੋੜ ਆ। Rio de Janeiro Brazil ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਭਾਰਤ ਲਈ ਪਹਿਲੀ ਔਰਤ ਸੀ, ਮਹਿਲਾ ਸੀ ਜਿਹਨੇ bronze medal ਜਿੱਤਿਆ ਸੀ, ਭਾਰਤ ਦਾ ਨਾਂ ਰੌਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਪਰ ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ Jantar Mantar ਤੇ ਬੈਠਣਾ ਪਿਆ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕੀ ਅੱਜ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੌਸਲੇ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੁਲੰਦ ਨੇ। Sakshi Malik ਜੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ।
धन्यवाद जी आपका।
आपको 11 दिन हो गया, जैसे इससे पहले जनवरी में बैठे थे, अब लग रहा है कोई कहीं से कोई उम्मीद की, हालांकि एफआईआर हो गई है पर फिर भी इंसाफ कहीं आसपास दिखाई नहीं दे रहा है।
देखो सर, एफआईआर हमने 21 तारीख को कराई थी और 27 को रात को एफआईआर जाके हुई है, मतलब 6 दिन बाद एफआईआर हुई।
हम्म,
और एफआईआर होने के बाद उसके आगे की कार्रवाई नहीं हो रही। एफआईआर भी जब दर्ज हुई थी जब हमने Supreme Court में याचिका डाली थी, और उसके आगे का प्रोसीजर अब चल नहीं रहा, बयान नहीं हो रहे, तो बस लगे हुए हैं कि अ, अ, बात सुने हमारी, हमारे बयान लें और आगे जो है उसको सज़ा मिले, उस पर उचित कार्रवाई हो।
हम्म, हम्म। आपको क्यों लगता है, क्यों ਤੁਹਾਨੂੰ लगता है कि केंद्र सरकार इतनी असहाय क्यों है? क्या है इनके ऊपर प्रेशर किस चीज़ का? क्या Brij Bhushan Sharan Singh इतना ताकतवर है?
अ, सर अभी देखने से तो ऐसा ही लग रहा है, आज हमें 11वां दिन है और आ, वो रूलिंग पार्टी का आदमी है, शायद इसी वजह से कोई प्रेशर है कि उस पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही।
हाँ। हम्म,
तो बात ये है कि आम जनता के लिए तो ये रूल लागू होते हैं, लेकिन पॉलिटिशियन के लिए और वो रूलिंग पार्टी के पॉलिटिशियन के लिए ये रूल शायद लागू नहीं हो रहे, इसलिए आज तक हम ऐसे ही बैठे हैं।
हम्म, हम्म। साक्षी जी देखिए, ये तो एक सीट लेके आते होंगे, आप इंटरनेशनल लेवल पे मेडल्स लेके आते हैं, भारत का नाम रोशन। क्या इसलिए लगता नहीं है आपको कि जिस तरह का रवैया आप लोगों के साथ हो रहा है तो आपको तो हो सकता है आने वाली जनरेशन को आपको कहना पड़ जाए कि भाई खेलों में जाओ ही ना?
देखो, बड़े दुर्भाग्य की बात है ये कि आज जिस स्थिति में हम हैं उसमें हमें ये लग रहा है कि आ, हमारे भारत देश को पॉलिटिशियन की ज़्यादा ज़रूरत है बजाय के खिलाड़ी की।
हम्म, हम्म,
सरकार को खासकर तो कि पॉलिटिशियन को बचाने में लगे हैं और खिलाड़ियों की, महिलाएं की, भारत की बेटियों की बात कोई नहीं सुन रहा है।
हम्म, हम्म।
तो इसका मतलब ये जो नारे हैं, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, ये सब खोखले हैं?
अ, देखो सर, मो, पीएम मोदी सर का ये नारा है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ बेटी खिलाओ। तो इस हिसाब से तो बेटी बच ही नहीं रही है, भारत की बेटियों की लड़ाई है ये और अ, कोई सुनवाई नहीं हो रही है। तो बस वही बात है, बड़ा बड़ी निराशा है इस चीज़ को लेकर।
नहीं, हम उन बेटियों की बात कर रहे हैं जो इंटरनेशनल नेशनल लेवल तक पहुंची हैं। जब वो ही महफूज नहीं है, किसी तरह सुरक्षित नहीं है, तो औरों को क्या बात की जाए?
देखो, सब देख ही रहे हैं, पूरी 140 करोड़ भारत की जनता देख रही है कि इतने हमने पदक जीते हैं, देश का नाम रोशन किया है, सब हमें आइडल भी मानते हैं और वो देख रहे हैं कि हमारी बात नहीं सुनी जा रही, तो उनकी बात कैसे सुनी जाएगी? वो तो आम नागरिक हैं, वो कैसे लड़ेंगे? उनकी हिम्मत भी कहीं ना कहीं टूट जाएगी। तो बस यही है कि आगे जो खेलों में है फिर वो बच्चे आना बंद कर देंगे, क्योंकि उनको दिख ही रहा है कि बात ही नहीं सुनी जा रही।
सन 2012 से ये सारा मामला चल रहा है। आप लोगों के ध्यान में कब से आया है कि ये सारी चीज़ें हो रही हैं और धीरे धीरे आपने शिकायतें करनी शुरू की?
देखो, बारह से है, जो कल भी हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया था विनेश ने कि बारह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स आई, लेकिन उनको दबा दिया गया क्योंकि हमें गेम करना था और डर था, अकेला आदमी उससे नहीं लड़ सकता। अकेले जो जो लड़े हैं उनको दबा दिया गया, उनको हटा दिया गया। लेकिन अभी हम बहुत सारे लड़ रहे हैं, हमें हिम्मत आई है कि हमें इस चीज़ के लिए लड़ना चाहिए क्योंकि ये कब तक चलेगा। इसलिए हमने डिसाइड किया कि हम प्रोटेस्ट करेंगे और इस चीज़ को ख़त्म करेंगे।
एक चीज़ बताइए, जब आपने मेडल जीता था Olympics में तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आपको बुलाया था, वो सारी वीडियोस वायरल भी हुई थी, तो एकदम से भूल क्यों गए हैं प्रधानमंत्री आपको? आपको तो सबको बेटियां कहते थे, बेटे कहते थे अपना।
अ, देखो, मुझे आज भी याद है जब मैं प्रधानमंत्री जी से पहली बार मिली थी तो उन्होंने मुझे हाथ मिलाते हुए बोला था कि तू ताकतवर दिख रही है बेटा और तेरा मेडल ज़रूर आएगा। तो वो इंस्पिरेशन को लेके मैं Olympics में गई और बिल्कुल वैसा ही हुआ, सिर्फ मेरा ही मेडल आया अ, कुश्ती में।
जी।
तो बिल्कुल वो फिर उसके बाद भी उन्होंने बुलाया, मान सम्मान दिया, अपने घर बुलाया, मोटिवेशन मोटिवेट किया हमें, बड़ा अच्छा लगा। लेकिन अभी वही दिन है कि अभी हम बैठे हैं न्याय के लिए और वो सुनवाई नहीं कर रहे हैं।
कितनी निराशा है आपको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इस बिहेवियर से, इस एटीट्यूड से?
देखो, निराशा तो है ही, निराशा तो अभी रोज़ रोज़ हमें अ, हर जगह से, स्टेट से हमें समर्थन दे रहे आ, देने आ रहे हैं और हमारा हौसला बढ़ा रहे हैं कि आप लगे रहो, जीत ज़रूर होगी। और लेकिन अ, सब लोग सुनने को तैयार हैं, लेकिन मोदी जी तक शायद ये बात पहुंच नहीं रही है कि अ, हम बैठे हैं और हमारा इस साल इम्पोर्टेंट गेम्स हैं, हमें भी और कुश्ती करनी है, लेकिन इस चीज़ पे कोई सुनवाई नहीं हो रही है।
आपको साक्षी याद होगा किसानों ने एक बहुत बड़ा आंदोलन किया था और आखिरकार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को झुकना पड़ा था, वो खेती कानून सारे वापस हुए थे।
तो आपको लगता है कि आखिरकार आपके भी हौसले आज भी बुलंद है कि इनको भी आखिरकार झुकना पड़ेगा?
देखो, हम भी उसी जगह से आते हैं, गांव से आते हैं, हम भी उन्हीं के बेटा बेटी हैं, तो उन्होंने इतना हौसला दिखा के जो है कानून वापस करवा दिए, तो हमें भी वही हौसला है, उन्हीं के हम बेटे हैं, उन्हीं की मिट, उसी मिट्टी से हैं हम, तो बिल्कुल हम भी डटे रहेंगे, अड़े रहेंगे जब तक हमें न्याय नहीं मिल जाता।
कई लोगों ने, कई खिलाड़ियों ने मैं कहूँगा बड़ा खुल के समर्थन किया, नवजोत सिंह सिद्धू हुए, प्रगट सिंह हुए, नीरज चोपड़ा हुए, सानिया मिर्ज़ा हुई, बहुत इन्होंने खुल के, इवन कि वीरेंद्र सहवाग हुए। पर कुछ लोगों ने ऐसा भी है कि कोई चुपचाप आपको फ़ोन करते हैं कि हम बोल नहीं सकते पर हमारा समर्थन है, ऐसे हैं?
हाँ बिल्कुल, बहुत हैं। देखो कुश्ती में भी काफ़ी हैं कि हम आपके साथ हैं, हम आपके साथ हैं, लेकिन आगे आने से सब थोड़ा सा घबरा रहे हैं और हम आने भी नहीं दे रहे हैं, क्योंकि देखो हम तीनों ने ये चीज़ लड़ाई लड़ी नहीं की लड़ी है और हम ये चाहते हैं कि सबकी ट्रेनिंग बर्बाद ना हो। जैसा कि मैंने बताया कि इस साल एशियन गेम्स हैं, Olympics की क्वालिफिकेशन है, तो हम ये चाहते हैं वो अपनी ट्रेनिंग करें, क्योंकि सब यहाँ के बैठ जाएंगे तो फिर ट्रेनिंग कौन करेगा। तो सब लोग सपोर्ट में हैं, बड़े बड़े खिलाड़ी सपोर्ट में हैं, जैसे आपने बताया सानिया मिर्ज़ा, वीरेंद्र सहवाग, कपिल देव जी और इरफान खान, नीरज चोपड़ा, अभिनव बिंद्रा जी, बहुत हैं सपोर्ट में और वो ही एक ट्रू खिलाड़ी हैं। उन्होंने हमारा दर्द समझा, तो बड़ा अच्छा लगता है जो सब सपोर्ट में आ रहे हैं और जो जैसे नहीं हैं, जो खिलाफ बोल रहे हैं, जैसे पीटी उषा जी, मैरी कॉम जी कोई जवाब नहीं दे रही हैं, तो बड़ा दुख लगता है कि एक महिला खिलाड़ी होकर एक महिला खिलाड़ियों का वो दर्द नहीं समझ रहे हैं। क्योंकि अभी मुझे ये लगता है कि उनको पॉलिटिक्स या कुर्सी ज़्यादा प्यारी हो गई है। उन्होंने अपना स्ट्रगलिंग टाइम शायद वो भूल गए हैं कि वो भी इस स्ट्रगलिंग पीरियड से गुजरे थे। अभी अगर उनको कुर्सी मिल गई तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि उनका व्यक्तित्व भी बदल जाएगा। आ, मैंने हमेशा से सुना था कि पॉलिटिशियन किसी के नहीं होते, बाप के ना माँ के ना भाई के। आज इस धरने पे बैठ के वो सब पता भी चल रहा है, देखने भी लग रही हूँ। लेकिन मेरा मानना ये है कि इंसान का व्यक्तित्व चेंज नहीं होना चाहिए, चाहे वो किसी भी पदवी पे चला जाए। तो बस यही है कि हम तो आस में ही हैं और हम लास्ट तक लड़ेंगे। इसके लिए हमें चाहे कोई भी कुर्बानी देनी पड़ जाए, जैसे कि हमारे गेम्स आ रहे हैं, कुछ छूटे कुछ कुर्बानी देनी पड़े, हम यहाँ डटे रहेंगे।
कभी घर वालों से, आसपास के लोगों से होता है कि बेटा बस करो, बहुत हो गया, अपना गेम की तरफ ध्यान दो?
<clears throat> नहीं सर, घर वाले सपोर्ट में आते हैं, बैठते हैं हमारे पास, हमारा हौसला बढ़ाते हैं, क्योंकि उनको पत, कहीं ना कहीं पता है कि उनके बच्चे गलत नहीं कर रहे हैं। उन्होंने उन्होंने अपने बच्चों को हमेशा स्ट्रगल करते हुए देखा है, इस मुकाम तक पहुंचते हुए देखा है, इतना स्ट्रगल करके, सेक्रीफाइसेस करके हमने वो मुकाम हासिल किया है। तो उनको भी पता है हमारे बच्चे कोई गलत नहीं करे, किसी लालच में नहीं है, किसी कि, उनको कुछ नहीं चाहिए। उनको जो चाहिए सिर्फ यही है कि इंसाफ हो और भारत की बेटियां जो हैं, जो स्पोर्ट्स में आना चाहती हैं उनके लिए रास्ते खुले और वो निडर होके स्पोर्ट्स में आएँ।
मेरा आखिरी आपसे एक क्वेश्चन है साक्षी जी कि आप मेडल लेके आते हो Olympics में, आने वाली गेम्स हैं, उसके लिए आपने तैयारी करनी है, क्या कहीं से वो मोटिवेशन आती है कि यार इतने मेडल लेके भी आए हैं, हमारी बात तो कोई सुनता नहीं, कहीं डीमोटिवेट तो नहीं हो जाते आप लोग?
अ, देखो बीच बीच में निराशा हुई थी, जैसे पीटी उषा जी का बयान आया जब, और एक आधे और नेगेटिव हैं, सोशल मीडिया पे नेगेटिव लोग हैं। देखो हर प्रकार के इंसान होते हैं, लेकिन अ, <clears throat> आती है थोड़ी बहुत नेगेटिविटी, लेकिन हमें ये लगता है कि हम सच बोल रहे हैं, हम सच की लड़ाई लड़ रहे हैं, तो अ, निराशा का हौसला बढ़ाने वाले इतने हैं, निराशा अपने आप दूर हो जाती है।
ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਆਪਕਾ। ਇਹ ਸਨ Sakshi Malik ਜੀ ਜੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਔਰ ਦੱਸ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਹੌਸਲੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੁਲੰਦ ਨੇ ਔਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਜਾਰੀ ਰਹੇਗੀ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਔਰ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਇਹ Jantar Mantar ਤੋਂ ਉੱਠਣ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ ਆ।